हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Archana. Welcome to my channel foodship. जैसा कि आप देख रहे हैं, आज मैं बना रही हूं मटर पनीर की सब्ज़ी। बहुत ही टेस्टी, लाजवाब और बनाने में बहुत ही ज़्यादा सिंपल रेसिपी है। तो आइए बनाते हैं इसे। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, share करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो आइए बनाते हैं मटर पनीर। मटर पनीर बनाने के लिए एक कुकर गरम करें और उसमें डाल दें छः से सात बड़े चम्मच तेल। एक बार इसे हिला लें ताकि अच्छा सा लेयर बन जाए तेल का। अब इसमें एक तेज़पत्ता डाल दें, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा डाल दें और काली इलायची एक डाल दें, दो खड़ा लाल मिर्च डाल दें और इसी के साथ एक छोटा चम्मच जीरा डाल दें। कुछ सेकंड्स के लिए इसे छोड़ देंगे। कुछ सेकंड्स के बाद इसमें तीन मीडियम साइज़ के प्याज इस तरीके से एकदम बारीक करके डाल दें। प्याज को मैंने काट कर चॉपर में चॉप कर लिया था। आप चाहें तो इसे एकदम बारीक करके भी डाल सकते हैं। ऐसा करने से क्या है ना कि जो ग्रेवी होती है वो बहुत अच्छी बनती है। गैस का फ्लेम मीडियम से हाई पर करें और इसे लगातार चलाते हुए इस तरीके से हल्का सुनहरा कर लें। मैं आपको पास से दिखाती हूँ। देखिए, अब ये प्याज जो है बहुत ही अच्छी तरह भून चुका है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो मीडियम साइज़ के टमाटर। इसे भी मैंने चॉपर में डालकर अच्छी तरह चॉप कर लिया था। आप चाहें तो इसका प्यूरी भी डाल सकते हैं। इसी के साथ एक से डेढ़ चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दें। अब इन सारी चीज़ों को तेज़ आंच पर हम दो मिनट के लिए चला लेंगे। देखिए, दो मिनट मैंने इसे तेज़ आंच पर चला लिया है। अब इसमें मसाले डाल देते हैं। तो मसाले में मैं डाल रही हूँ एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच Garam masala powder, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल दें। स्वाद के अनुसार भी डाल सकते हैं आप इसे। एक छोटा चम्मच नमक डाल दें या आप इसे स्वाद के अनुसार डाल दें। गैस का फ्लेम मीडियम से हाई पर करें और लगातार इसे चलाते हुए तीन से चार मिनट के लिए भून लेंगे। देखिए, ये एल्युमिनियम का कुकर है तो इसलिए नीचे ऐसा चिपक रहा है। अगर आप नॉन स्टिकी बर्तन में बनाते हैं ना ये सब चीज़ तो वो बिल्कुल नहीं चिपकता है और कोई भी चीज़ भूनने में बहुत आसानी होती है। लेकिन इस तरीके से भी अगर चिपक रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप लगातार चलाते रहें। थोड़ी थोड़ी देर पर इसमें एक से दो चम्मच पानी डाल दें और लगातार इसी तरीके से चलाते रहें। ऐसा करने से क्या है, ये जो मसाले हैं बहुत ही अच्छी तरह भून जाते हैं।
तो बस बीच-बीच में एक से दो बार आप पानी डाल दें और लगातार चलाते रहें। तीन से चार मिनट बाद आप देखेंगे जो मसाले हैं ना बहुत ही अच्छी तरह भून चुके हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप हरा मटर। ये फ्रोज़न मटर है, आप इसकी जगह ताज़ा मटर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप फ्रोज़न मटर इस्तेमाल कर रहे हैं ना तो उसको पंद्रह से बीस मिनट के लिए सादे पानी में भिगोकर छोड़ दें, उसके बाद इसे इस्तेमाल करें। इसी के साथ मैंने दो हरी मिर्च डाल दी है, वो आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। बस अब हमने इसमें पनीर डालना है, लेकिन पनीर डालने से पहले इसमें हम पानी डालेंगे, नहीं तो होता क्या है ना कि पनीर जो है चलाने के बाद टूटने लगता है। तो मटर डालने के बाद इसे हम थोड़ा सा चला लेंगे एक मिनट के लिए, उसके बाद इसमें पानी डालेंगे। तो करीब 300 सौ एम एल मैंने इसमें पानी डाला है। ये भी आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा डाल सकते हैं, जितनी आपको ग्रेवी बनानी है ना उस हिसाब से पानी डाल सकते हैं। वैसे मैं कम ग्रेवी बना रही हूँ। अब मैंने इसमें डाल दिया है ये ढाई सौ ग्राम पनीर, ये मार्केट का पनीर है। और इसी के साथ थोड़ा सा पनीर मैंने बचा लिया था, इसको इस तरीके से हम मसल कर डालेंगे। ऐसा करने से क्या होता है ना, जो ग्रेवी का टेक्सचर होता है वो बहुत अच्छा हो जाता है। तो थोड़ा सा जो पनीर है वो बचा लें और उसको आप मसल के डाल दें। बस अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो थोड़ा सा पानी और डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें सिर्फ 300 सौ एम एल के करीब पानी डाला है। अब कुकर का ढक्कन लगा दें और मीडियम से हाई फ्लेम पर इसे हम एक सीटी आने तक पका लेंगे। जब कुकर अच्छी तरह ठंडा हो जाए तब इसे हम खोलेंगे। देखिए कितना ज़्यादा लाजवाब लग रहा है ये देखने में। इसमें जो हम काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालते हैं ना, उससे जो सब्जी का कलर है बहुत ही अच्छा लगता है। ऐसा लगता है कि ये हम मार्केट से ख़रीद कर लाए हैं। और यकीन मानिए जितना ज़्यादा ये सिंपल है ना बनाने में, खाने में ये उतना ही ज़्यादा अच्छा लगता है। इसे आप गरम-गरम रोटी के साथ, पराठे के साथ, नान के साथ, पुलाव के साथ, चावल के साथ, जैसे मर्जी खाएं, आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो उम्मीद करती हूँ ये सिंपल सी मटर पनीर की रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you.